आज हम आपको बताने वाले हैं कि पावर डायरेक्टर में आप कैसे किसी अनवांटेड पोर्शन को वीडियो में से ट्रिम कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। वैसे तो हम पहले भी बता चुके हैं, लेकिन आप लोग ने पूछा तो हमने कहा एक बार और इसको बता दें। तो हमने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था how to make a website free on Google. तो उसमें कुछ पोर्शन हमको हटाना है, तो वो कैसे हटाएंगे उसके लिए हमको वीडियो जब हम प्ले करते हैं तो उसमें कुछ पोर्शन हमको समझ नहीं आता कि हटाना कि ये ठीक है तो उसको हटाना है हमको। तो यहाँ पे प्ले करिए।
तो
अब यहाँ से हमको पिक्चर जो हमने सेलेक्ट की थी वो ढूंढी थी वो हमें मिली नहीं थी, तो इस इस पोर्शन को हमको हटाना है। तो यहाँ से देखिए ये आप फोल्डर ले आइए और यहाँ पर ट्रिम कर कर दीजिए यहाँ पे। तो जब यहाँ पर आप यहाँ से डिलीट करिएगा, स्प्लिट करिएगा अपने उसको, तो अब यहाँ पे जा कर के हमको अभी भी देख रहे हैं तो हमें पिक्चर नहीं मिल रही है इस वीडियो में।
Money clip art, white money, black white money,
फिर पिक्चर ढूंढने पे भी वो कॉपीराइटेड है, तो हम उसको यूज़ नहीं करेंगे। तो इस पोर्शन को हमें डिलीट करना है। तो हमें ये देखना पड़ेगा कि कहाँ तक हमें डिलीट करना है। इसमें हमने पिक्चर ढूंढी है लेकिन सारी पिक्चर कॉपीराइट आ रही है, तो उस पोर्शन को हमें हटाना है। ये पिक्चर हमने सोचा था कि कॉपीराइट नहीं होगी, लेकिन ये भी कॉपीराइट निकल आई। तो जहाँ तक ये वर्क नहीं हमको चाहिए वहाँ से हम इसको डिलीट कर लेंगे।
तो बाद में उसको देख के आप डाल दीजिए।
तो ये बाद में देख के डाल लीजिएगा, जहाँ से है वहाँ से मान लीजिए हमको लेना है। तो यहाँ पे
बाद में
अब इस पोर्शन को हमको यहाँ तक डिलीट कर देना। तो यहाँ से फिर हम यहाँ पे स्प्लिट करेंगे और इस होल पोर्शन को सेलेक्ट करके हम डिलीट बटन दबा देंगे। तो यहाँ आएगा remove and leave gap, remove and fill gap and remove and fill gap and move all. तो हम ये वाला सेलेक्ट करेंगे तो उतना पोर्शन देखिए हमारा ट्रिम हो गया। अब इस पोर्शन को रन करके देखिए।
तो हम चलते हैं यहाँ पर छोटी
डाल दीजिएगा, क्लोज। मान लीजिए ये हट जाए।
मान लीजिए ये हट जाइए।
तो इस तरह से हम अपनी अनवांटेड पोर्शन को वीडियो में से हटा सकते हैं। तो इसके अलावा इसमें कलर बोर्ड है, आप यूज़ कर सकते हैं, Background music यूज़ कर सकते हैं जो ऑनलाइन आप इंपोर्ट कर सकते हैं। sound clip है यहाँ पे डिफरेंट, लेकिन आप यूट्यूब की sound clip ही यूज़ करिएगा। और इस तरह से ये यहाँ पर हम पावर डायरेक्टर में अपनी वीडियो को एडिट कर सकते हैं। तो एडिट आइटम में देखिए बहुत सी चीज़ें हैं, slide show, duration, audio editor, crop image, fix, enhance, select all in library, split at current time. जहाँ पे करंट टाइम में कंट्रोल टी करिएगा तो वहीं से स्प्लिट हो जाएगा। जो इसका शॉर्टकट है टेक स्नैपशॉट, तो कंट्रोल पी करिएगा, कंट्रोल पी करने से आपका स्नैपशॉट आ जाएगा। आस्पेक्ट रेशियो चेंज कर सकते हैं, कीबोर्ड हॉट हॉट की सेट कर सकते हैं। इस तरह से एडिटिंग में बहुत चीज़ें, और अंडू करिएगा तो आपका वापस आ जाएगा। जो कंट्रोल जेड तो हम लोग को पता ही है, कंट्रोल वाई से रीडो होता है, कंट्रोल एक्स से कट होता है, कंट्रोल सी से कॉपी होता है, कंट्रोल we से पेस्ट होता है, ये सभी को पता है। और डेल से अभी हम लोग ने डिलीट किया ही है। कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट होता है। Plugins इसमें दिया हुआ है, ad designer, multi cam designer, theme designer, screen recorder, बहुत सी चीज़ें आप इसको यहाँ पे ट्राई करिए और यूज़ करिए। अब View कर रहा है स्टोरी बोर्ड मोड में करेगा कि timeline मोड में करेगा, तो हम लोग timeline मोड में कर रहे हैं। यहाँ पे ये आ रहा है देखिए, अगर यहाँ पे आप आइज बंद कर देते तो देखिए क्लिप नहीं दिखेगी, खोल देते तो फिर से आ जाएगी। इसी तरह साउंड बंद कर देते तो साउंड नहीं आएगी और फिर खोल देते हैं तो साउंड आ जाएगी। और और भी आप यहाँ पर दूसरी वीडियो इंसर्ट करके बैकग्राउंड में लगा सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर View में आपका जूम कर सकते हैं, zoom in zoom out कर सकते हैं। S V R T information है, कंटेंट अवेयर डिटेल है, goto स्टार्ट क्लिप और एंड क्लिप प्रोजेक्ट का डाल सकते हैं आप। उसके अलावा आपका प्लेबैक है, प्लेबैक में मोड में क्लिप मोड है, मूवी मोड है, तो हम लोग का मूवी मोड है। play pause कर सकते हैं, stop कर सकते हैं, कंट्रोल। अब ये जितने आपको शॉर्टकट याद होंगे उतने अच्छे से आप जल्दी इस पर काम कर पाइएगा। Previous unit, next unit, go to previous second, next second. देखिए ऑल्टर डाउन करने, ऑल्टर अप करने से नेक्स्ट सेकेंड और प्रीवियस सेकेंड में जाइएगा। Go to time code, alter G करना पड़ेगा। fast forward कंट्रोल एफ से होगा। Adjust system volume control use होगा। वॉल्यूम आप कैसे चेंज करिएगा, कंट्रोल म्यूट करके आप वॉल्यूम को चेंज कर सकते हैं। Mute off control back space से हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसमें बहुत सी चीज़ें, अब यहाँ से आप अपने प्रोजेक्ट को save कर सकते हैं। और हम लोग ने किया edited edited how to make website on Google free, यही तो था। तो ये वीडियो को हम लोग save कर सकते हैं। यहाँ से आपका वीडियो save हो जाएगा। तो आपका न्यू जो एडिटेड वीडियो बन गया। अब यहाँ से प्रोड्यूस, हमने उस दिन बताया था कि पी डी एस फाइल को आप कन्वर्ट कर सकते हैं, बर्न कर सकते हैं। सो, उसमें रेंडर होता है, काफ़ी टाइम लगता है प्रोड्यूस करने पे, आपको अंदर सेटिंग होती है। ये देखिए इसमें टाइम लगेगा, तो इसको अभी छोड़ देते हैं और हम लोग अपने वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। So this is all today viewer. If you like this all information, please share and subscribe my channel Ratan Agarwal I T Informer. Follow my all social media link. Join my Telegram channel Tech Ratan. Thank you. ये देखिए, ये आ गया आपका सेटिंग। यहाँ पे आपको सेटिंग करनी पड़ेगी अपने कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से, जो सेटिंग हम आपको पहले ही वीडियो में बता चुके हैं। अगर आपको नहीं पता तो हम लिंक में उस वीडियो की लिंक दे देंगे, आप वहां जा कर के उस सेटिंग को देख करके अपने वीडियो को प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए एम पी फोर फॉर्म हम लोग का यूट्यूब में लेता है, तो उसी फॉर्म में प्रोड्यूस करेंगे जो डिफ़ॉल्ट है। और यहाँ से आप सेटिंग कर सकते हैं प्रोफाइल, नेल क्वालिटी, और यहाँ इंडिया में कर रहे हैं तो यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करिएगा तभी वो काम करेगा। और भी बहुत सी सेटिंग है जो हमने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया है। अब आपको हम अगर इसमें बताने लगेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। So this is all today viewer. Please share and subscribe and must comment and ask question if any editing related question of Power Director. Thank you.